हलो फ्रेंस seized आप सभी का स्वागत है फ्रेंस आज आप सभी को समाजी की विज्ञान का सं पूर पेपर हल कराने वाले हैं साथ में आप सभिकु मान Washington से संभंदी जो पूछे जाते हैं उन्हें सभी प्रशनों को हल कराएंगे और साथ में वीडियोन के लिए इस किप मत कीजिए घराल्स सभी पेपर का हल वीडियो स्टार्ट करते हैं तो आपको यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल पर नहीं है तो चलो को सब्सक्राइब कीजिए देखें यहां से प्राराम होते हैं छंड जिसमें बीज बहुवी कल्पी प्रशन हैं है फिर इसके बाद दिर तरी प्मों लें पूछा है लेकिन पूछा नहीं का जवाब आपका सही वला प्रोष्ण देखिए अनुसार किसेह राजनिती से अलग नहीं किया जा सकता है ठीक है यह भी important सवाल है जितने भी प्रश्ण बता रहें सभी आपके लिए सबसे important जो सवाल है वही सब आपको बताया जा रहा है तो आप video को skip मत कीजिए बार बार यह चीज़ आपको कर रहें सभी संपूर पेपर का हल जरूर आप महत्मा गाधी के आनुसर किसे जवाडिती अलग नहीं किया सकता है सन्वीधान और धर्म को कभीए bindet से अलग नहीं किया जा सकता है इस प्रश्न का सही जवाब डिवलाप्सन आपको क्या हो जाएगा अगरा देखिए विस्मार्क ने किस नीती द्वारा जर्मनी के एक लग में शफलता पाई थी तो कौन से नीती अपनाया गया था तो इस प्रश्न का आपको सही जवाब हो जाएगा लोग एम रक्त कि नीती अपनाए जित इसका सही जवाप डिवलाप्सन सही हो जाएगा कि बिस्मार्क ने लोग मर्क निती द्वारा जर्मनी के एक लिए यह यूद्ध कब हुआ था इसका सीधे जवाब आप याद रखेएगा कि अगला प्रशन देखिए आपका पाचवा नंबर का की देखिए आप भारत में कुल कितने संघी राज्य है तो आप सभी को पता है कि वर्तमान में अगला देखिए रालेट एक्ट किस वर्स पाजित हुआ था आप सभी को यह प्रशन तदर वाइरल प्रशन है इसका सही जो अब भीवला आपसां सही हो जाएगा कि अगला प्रशन आपका देखिए कि काली मिर्दा के निर्माड होता है आपकी मिर्दा से संबधी प्रशन बनते उसको जरूर आप याद रखिएगा यहां पर देखिए कि काली मिर्दा के निर्माड कैसे होता है वायू से होगा गलेशियर से होगा जोला मुखीवी स्पोर् प्रश्न का सही जवाप स्थिवल आपसन सही हो जाएगा देखें यहां पर आठवा नमबर का सवाल कि बाकसाइड चैनल का यह आपका प्रस्थिध्य आपका डीवल हो जाएगा अगला प्रश्न देखिये डिग बोई तेल चेतर किस राज़े में आपको बताना लाका प्रज भारत में किया जाता है यानि भारत में आयात किस चीज का किया जाता है यहां पर आप संदिया है चाय कौफी पेट्रोलियम यह लोग आयस मतलब होता है कि किसी दूसरे देश से अपने देश में किसी वस्तु को मंगाना वो क्या करता आयात करता है यहां दूसरे देश से कौन जो संगठन इसका मुख्याले कहां पर है तो इसका मुख्याले आपका जिनेवा में है इसका सही जवब एवलाप्शन सही हो जाएगा ठीक है अगला देखें बारा नमबर का भारत में अधिकांश विदेशी प्यापार होता है ठीक है तो आप सभी को पता है कि समूंदरी मार है कब से प्रारम हुआ था था इस प्रश्न का सही जवाब विवलाप्शन सही हो जाएगा अगला देखें चौदा नमबर का कि उत्तरी आयरलेंड तथा नीदर लेंड दोनों इसाई बहुल देसे यह दो वर्गों में बटा है एक कैथोलिया तथा दूसरा किसमें बटा थ इस प्रश्न नमबर का भूमोगी की विस्यसता होती है जिसमें सामिल होता है जैसे सीमिच छेत्र ठीक है इसके अलब आपको क्या है अना श्वान या इसके लाग गती ही इस प्रश्ण का सही जो डीवला आपसन सही हो जाकर भूमी की विस्ष्थाओं में तीनों सामिल है अगला देखिए एक दलिये शासन विवस्था किस देश की विस्ष्था है एक दल आपका डीवला आपसन सही हो जाएगा कि एक दलिये शासन विवस्था जो है आपका चीन देश में शामिल है अगला देखिए भारती उपभोकता दिवस ठीक है कम मनाया जाता है यह मना जाता आपका 24 दिसंबर को इस प्रश्ण का सही जवाप डीवला आपसन आपके क्या ह हो जाएगा सही हो जाएगा अगला देखिए जमिदारों की दबाओं के कारण सरकार ने किस फसल के आयात पर प्रतिबंद लगा दिया था किस पर प्रतिबंद लगाया था तो देखिए यहां पर आपका सही जवाप क्या हो जाएगा कि मक्का मक्का पर जाएगा जमिदारो रिपोट किसकी द्वारा प्रकासित की गई था कि यूएण टीपी के द्वरत इसका सही जवाब गटक हो जाएगा यहां प्राराम होता है आप फाल में नंबर लियुक का वडात्म माल प्रChec जिसमें वर्णात्मक फर्ष्ट जिसमें 80 सब्दों में इसका एंस्वर देना है और यह प्रशन आपका चार चार नंबर का रहता है इस सभी प्रशनों को यहाँ पर आपको डिटेल में एंस्वर बताने वाले हैं तो आप इन सभी प्रशनों के एक बार सिर्फ देख है ठीक है किस नंबर का राजिनती में सांप्रदाइक के रूप को संचेप में असपष्ट करना है यानि संचेप में आपको असपष्ट करना है कि राजिनती में संप्रदाइक का क्या रूप होता है इसका उत्तर आपको यहाँ मिलेगा कि संप्रदाइक्ता राजिनती में सबसे समान अभिव्यक्ति हमारे दाइनिक जीवन में दिखाई देती है इसमें धार्मिक ठीके धार्मिक पुर्वाग्रा धार्मिक समुदाय की विश्य में बनी हुई धारणाएं और एक धर्म को दूसरे धर्म से स्रेश्ट मानने की मानता स्बहुते देख सब्रताइक्ता कि एक धर्म को दूसरे धर्म से क्या आता रहाएं स्वाफित करने की कोशिष में रती है इस प्रकास समाज के जो लोग बहु संख्यक समुदाय के होते हैं उनकी उनकी यह कोशिस बहु संख्यक वात के रूप में ले लेती हैं और जो अलप संख्यक समुदाय के होते हैं उनमें यह विश्वास अलग है राजनितिक संगठन बनाने की इच्छा के रूप ले साथ राजनेतिक दाएरे में लाने के लिए पवित्र चिन्नों धार्मिक गुरुम भावना अत्माग अप्पील आधी का प्रयोग किया जाता है दिके सीधे सीधा संप्रदाइक्ता का मतलब यह समझ सकते हैं कि एक धर्म को दूसरे दर्म से स्रेश्ट मानना एक धर्म के जो संख्यक वर्ग है अपने धर्म को आगे प्रच ले जाने की कोशिस करते हैं इसमें राजनेतिक दलों को भी देखा जाता है ऐसे आप अपने शब्दों में संप्रदाइक्ता का मतलब लिख सकते हैं अधवा में प्रशन रहता है आपका यह भी आपका चार नंबर कर रहेग सहा है कैसी हैं कैसे लिखेंगे लोक तंत्र में चार्वीमर्ष ता सम्झाओते के विचार पर आधारित होता होता है जो लोकतंत्र होता है इसमें लोक तंत्र सरकार नहीं है वहां पर लोगों के विचार मिमर्ष को नहीं देखा जाता है, ठीक है, अगर देखिए, किसी भी निरड़ाय में पहुचने से पहले, लोगतांत्रिक सरकारों कारे जनता की विचारों पर जरूर विचार करते हैं, लोगतांत्र जो सरकार होती है, कोई भी नियम कानून लाता है तो जनता के द्वारा पहले लाया जाता है और वहां पे देखा जाता है किसे जनता सहमत है या नहीं है यह नहीं रहती है तो उस जो नियम कानून लाया जाता है सरकार के द्वारा बदला जाता है यह लोकतांत्रिक सरकार के अंदर गताता है ले देखिए यही चीज़ लिखा होगा गयर लोक्तांत्रिक सरकार जनता की विचारों पर ध्यान नहीं देता है इस तरह अपने विचारों को मतलब लिखना पड़ेगा अगला देखिए विचार विमर्स तता समझोते के कारण निर्ण लेने में कुछ देरी हो सकती है प्रन्तु कि निर्ण परभावी हुआतीए जानी विचारों मर्स के द्वारा कोई नियम कानून लागु लें be can ईक्रम गजाता है देकिने परभावी रूप से लागू हुए है लेकिन इसमें क्या होता है गयर जो लोगता अंतरिक सरकार होता है यह उता कोई भी चैंजिंग अपने म लेंकेफिन Gregory परकाव लोगों पर जिवरद्स्थ सरकार से हैं धर्वाइए सड़ी अब यह कुछें पर लेंको अज़ते हैं बंड न छो भास द्राप०्मत्र करांवर्टी में परदने शिवराइं को असपश्ट कीजिए निश्चिन समय के लिए रासी पर अनुबंद के अंतरगत कार करने वाले बंदों मजदूरों से हैं जिने घर या नए देशों में ही बुक्तान किया जाता है उन्निश्वे सताब्दी में लाखो भारती वचीनी मजदूर बगानों खदानों और विश्व की विभिन अनिर्माकारी प्रियुजिनाओं में कारे करने के लिए गए अधिकांस भा प्रवास को असपष्ट कीजिए इसका मतलब सिधा सिधा यह वहता है कि जैसे आप देख लीजिए जितने भी भारत के लोग है अधिकांस अधिकांस अन्य देशों में जाके काम करते हैं जैसे आपको समझ में आएगा ताप आसानी से लिख सकते हैं ठीक है उन्निश्वीर सताबदी के मद्द भारत की इन राज्यों में कोई समाजिक परिवर्तन हुए जैसे कुटील उद्योगों का पतन हो गया जमीन का किराया बढ़ गया और ख़दानों तथा बगानों के लिए जमीन को साफ कर दिया गया इन सब कारों ने गरीबों को कारे की तलाश में परवास किराया बढ़ जाएगा वहां के जमीनों के किराय बढ़ जाएगा ठीक है वहां के जो पेड़ पहुदे रहें उसको काट के अधिक साधिक मकान बना दिये जाएंगे यही सब होता है भारत से अनुबदिन मजदूरे के प्रवास के बारे में आपको इस प्रकास से लिखना है ठीक है देखिए अथवा मास परिवहन में तकनिकी के भूमिका को असपष्ट कीजिए मास परिवहन देखिए क्या होता है रेफ्रिजरेटिट जहाजों के विकास ने खराब होने वाले खाद पदातों के लंबी दूरी तक विभिन यूरोपिये देशों तक निर्यात कि दिया गया इससे यूरोपिये बाजार में मास का मुल्य कम हो गया और मास कभी-कभी मखन और अंडे निर्धनों के लिए प्रदीन का आहार बन गया इस बेहतर अजीविका की इस्थिति ने देश के अंदर समाजिक शांति उत्पन कर दी और उतनी विशों में समराज जवा प्रशनों की कैसे मदद करेगा जो स्रम कानून है जो लचीलेपन कंपनिया उसमें कैसे मदद करेगा देखी इसको देखी बस एक बार प्रशन पढ़के आपको बता रहें बस एक बार सुन लीजिए जब आप सुन लेंगे तो आपको इससे समध्धी प्रशन पूछेगा आप बना कि इन प्रशनों का एंस्वर आप आसानी से लिए और यह प्रतियक प्रश्ण आपका चार-चार नंबर कराता है ठीक के इसलिए आपको थोड़ा सा एक पेज दुपेज़ दुपेज़ कम से कम दूपेज लिखना पड़ेगा दो तीन पेज़ लिखेंगे आपको या उन्हें काम से हटा सकता है कंपनी की स्तिती में किसी कमपनी को अत्रिक स्रेंकों को वहन करने की अवशक्ता नहीं पड़ेगी इससे कंपनियों के मुनाफिय में भी सुधार हो गार लचिलेपन कंपनी के मतलब यह होता है कि लचीलापन कंपनी जिसे मजदूरों को रखा गया मजदूर उसमें काम कर रहे हैं उनको मौसमों के अनुसार उनके व्यतं को बढ़ा भी सकते आँ या वाशकता की अनुत सब्वि कम भी किया सकता हैешь hi to company का के मृझाया दिया गया तो ही नहीं उसमिदर्जाई का पर खा कर दिया इस सकता है यहां भी लोगों की अधिक संख्या के लिए उत्रदाई होगे यह विवादों और उनकी उपाईों के बारे में सोचने के लिए महत्तुपूर होगे ठीक है अगरा देखिए हम यह भी इसोचना होगा कि क्या कार करने का कोई बेहतर तरीका है सरकार निड़े करती है कि सभी के लिए नयाएपूर और सही मार्ग क्या होगा देखिए राष्टी विकास के लिए लोगों के परतिक प mina करती है और लोगों को उस प्रती ह roze गार करती है जिसह से राष्ट क क्या हो वीकास हो ठीकत अपने को यह बिस नॉबर का यह भी आपकाशार नंमर अधिनुव मैगनाटाइट में आपको अंता अलिक्षण ना जैसके मैगनाटाइट का अधिन क्या होता और इसका आपको इंच्व की Certain किस्म का होता है क्या एक लों का इसक होता है और उत्यम्च परकार का माना जाता है इसमें लगबक सत्तर परतिशत कर्म अन्स इसमें क्या होता है अब विद्दुद उत्द्योगों में बड़य पायमाने पर होता है दोसरा इसमें 70 प्रतिश्रत क्या पाय जाता है और इसका इसमें लोहे की मात्रा होती है लगभा कि शंब समय कौना पर्तिश्य तक क्या होतां लोहे की मात्राएं होती हैं इसका सरवाद modular में करते हैं वाड़ी हमयेंना इस पकास अब दोनों प्रश्नों का एंस्वर आप आसानी से अंतर लिख सकते हैं अगला प्रशन अथवा में तात्व कता अगला प्रश्न आथवा में पता है कि जब दो प्रश्न का एंस्वर करना रहता है दोनों प्रश्न का एंस्वर देख लिए जिससे आपको याद रहे तो बोड के एक्जाम में आप आसानी से एंस्वर लिख सकते हैं भारत में विद्धूत कितने प्रकास उत्पन की जा सकती है आप सभी को पता हैं कि 있다 में जो इस अद्वर्न करने के प्रकार है इन को अपने लिखना है एक बार इसको बस यहां बतानेबारे इसको आप देख लीजिए और बॉरंड के एकजाम में हंडेट पर संटेस्ट गारंटी देते हैं कि आप जैसे बताएंगे इसी प्रकार से प्रकार से उत्पन किया जाता है पहरा देखिए प्रमप्रागत रूप से जिवाश्व इंद जैसे कोईले के द्वारे पेट्रोल यह प्राकृतिक गैस आदी कि जलने मतलब से अधिक संयत्र है अपने शब्द नहीं लिख लेंगे वससका मतलब आपको पता होना चाहिए कि जो आपका विद्थपन होता है कोईले के द्वारा होता है प्राकृतिक गैस थीक इनके द्वारा फिर आगला देके जल्वीदूत के बारें लिखेंगे तो जल विद्धुत के सहयोग से गयर पारंपरक्त तकनी को द्वरा बिजली का उत्पादन किया जाता है यह एक प्रदूशर रहीत उर्जा स्रोत है जिससे संपुर भारत में बिजली प्राप्त किया की जा रही है बाखा नांगर परियोजना दामोदर घाटी परियोजना वह को फिर्था कर रही है तीस पकामर प्रश्ण श्टार्ट होता है कि अधिक शबधों का इन्सवरदेन आपको डेर्स्ट सब्दिम देना यह पर टेक फ्रे चेच नंबर करता है देके पाटीसवा नंबर का जो है असायोग आंदुलन का प्रारम क्यों किया गया उसका मुख्य कारकरम क्या था टोटल छे नंबर का है देखिए असायोग आंदुलन की प्रिष्ट भूमिका को आराम से अब सुनिए यह प्रश्ण में सापको बहुविकल्पी प्रश्ण भी बनता और लांग कोईशन त किया था क्योंकि उन्हें ब्रिटीश सरकार की जिम्में इमांदारी वन्याई प्रियता में विश्वास था प्रंतु वर्श उन्नाईस सो न्यस यह रोलेट एक्ट जो इन्नीस इस इस संद को आप जरूर याद रखिए गाना को उन्नीस उन्नीस में भारत में अनेक ऐसी घ एक्ट जो थह जालीआवाला भाग हत्यकान आहीत घट नगतीते और फिट्व उन्नीस में दो परमुक्त जो गटना थी उन्नेश और जाल यामाला भाग हत्यकान जो हुआ था ननीस तू इस्विय में आया था इसी के विरोध में महादमा गाधी जी के द्वारा असायोग रोल्लेपट एक माहत्मा गादी जी के दोरा इसे में महात्मा गादी उच्छाइ में editor छलाया गया था ठीक हो अत्यिज? लिख सकते हैं और क्या कारन थे ऐसायो आंदोलन के निमनिकीत कार्ड यहां पर कार्ण बहुत से बताएंगे लेकिन आपको इतना में लिखना है लेकिन इसमें से आप लिखर दूपसिति आपको लिखनाई पर लेकिन आप सुने रहेंगे इसको आज़ानी से लिखके चले आएंगे इपर परतम विश्व में ब्रिटिस विर्योद्वी भावनाव को प्रसार कर उन्हें आंदूलन हेतु प्रसाइर किया गया देखिए जब प्रथम विश्वयुद्ध जब हुआ था तो उस समय क्या था कि आपका महंगाई चरम सीमा पे हो गई जिससे लोग ग्रस लोग पीडित होने लगे और उन् सब्सक्राइब करने के लिए अग्रसर हो गए थे इस पकार आप लिख सकते हैं अब देखिए और सी कौन सी घटनाए हुई थी पंजाब में अत्याचारों के संबंद में हंटर कमेटी की सिफारिस ने सबकी आंके खोल दी ठीक है अगला देखिए वर्ष उन्नीस उन्नीस का जुम्मान टेंग्यू चेप सफोर्ट सुधार भी डेव शासन लागू करने के कि नियमों से लिया गया ना कि आम जंता के रहत पहुचाने के उद्द्यस से श्वासासन की मांग कर रहे सुराष्ट्री वादियों को अभी इससे गोर निराश हुई ठीक है इसका मतलब क्या हुआ कि जब हंटर कमेटी आयोग बना था उसमें भारत के तरफ से बहुत कम लोग ही उसमें सामील हुए थे जिससे जो आंदोलन कारी थे जो राष्टवादी थे उसमें आज सोच रहे थे उसमें उनको अस्थान मिलेगा लेकि सरकार के द्वारा किसी भी छेत्र में सहयोगता नहीं मिली थी यह सभी मुख्यकारण है आप इसको लिख सकते हैं सहयोग आंदोलन के निस्यधात्मक कारकरम क्या थे पाला लिखिए गया उपाधियों और मानत अधिकारियों की वापस यानि जितने भी जैसे महात्मा गाद और अस्थानी निगायों के इस्तिफा सभी लोग देने लगे सरकार दौा सरकार ने सरकारी दर्बार में जाने से इंकार और वकीलों द्वारा नयायले का बहिसकार करने लगे आम लोगों द्वारा फोज या अन्य सरकारी सेवाओं में जाने से इंकार सरकारी विद्यालों सभी लोग करने लगे यह था असायोग आंदोलन का कारिकरम क्या था आपको जितना प्रशन पूछा जाएगा बस उतना ही अंसोर देना लेकि असायोग के बारे में आपको पूरा डिटेल बता दे रहें जिससे आपको आसायोग आंदोलन से किसी भी प्रकार का प्रशना है तो आप लिख सकते हैं इस तिल्यों ने भी बहुत उत्सा दिखाया और अपने गहने जेवरों को खुल कर दान किया विदेशी वस्तरों को बहिसकार देश में जगा जगा विदेशी वास्तरों की होली जलाई गई इसके साथ साथ 20 लाग चर्खों का वित्रण किया गया राष्टी सिच्छा की दशा में परियास करना सुधेशी माल के खरीदरों पर देश और लोग अधालतों की अस्थापना और प्रमुक रचनात्मक कारकरम धाल गया उस समें लोगों के दौरा ज्यादा होने की परतीके अधिक बेब्याहने भाग लिया खाल देश जेवरों का भी विद्रण किया इसके बाद स्वकार के त्य Przy ก्रूप में इतने भी लोग तैंटू inversa nausne corrections के बीच्छा सभेयोशी लोग उस्वेशीट सभूह इसं स्वाधी से कपड़ा को पहने और विदेशी कपड़ा जो है उसका बाइसकार किया गया और हर जगा उसकी होली का जलाई गई ठीक है अगला आता है आपका असायोग आंधोरन का प्रारम कब हुआ था असायोग आंधोरन अपचारिक रुप से एक अगस्त नईसोबीस को शुरूआ तथ इस संब को आप जरूर याद रहें असायोग आंधोरन का प्रारम कब हुआ था तो नईसोबीस में क्योंकि इसी दिन एक अगस्त नईसोबीस को बाल गंगा धर तीलक का निधन हो गया था कांग्रेस ने गाधी जी के इस योजना को सिकार कर लिया जब बिटीस ने कांग्रेस की मागों को मानने से इनकार कर दिया तथा जूर नईसोबीस में इलहाबद में सरवदलिय सभा ने विदेशी वस्त मंगने कीव औहना श्कूल नियायालो आधी कि वहिसकार के कारीकर्ण बनाया सितंब्स में कांग्रेस ने एक विशेश सत्र कलकत्ता में बुलाया और नवी सुबीस में कांग्रेस का जो पहला अधिवेशन हुआ तो कलकत्ता में हुआ था इसको भी साथ है आप याद रखिएगा ठीक है तो यहां पर देखिए इसमें अहिसात्मक्स असयोग आंदुलन जिसका अंतिम लच्छ सोराज शुरू करने का प्रस्ताव पारित किया यह था आपके असयोग आंदुलन से इससे बाहर आपके क्वेस्टन नहीं जाने वाला है जिस पॉइंट को इसमें बताए उस क्वेस्टन को भंग करने के क्या प्रहाम इसका कार्ण ला कारून को भंग करके निलफित प्रहाम हुए बोजन में गिरावट आने में खपत में ब्रद्धी हो गई 19 सदाबदी के मद्द्ध से ब्रद्धीत हुई तीजी और आय भी बर गई ता बोजन के लिए अधिक मार् भी कि यहां पर कार्णला कानुन को मेन उत्यिश क्या था भोजन के मुल्याका गिरावट करना जिस में अधीक कार्णला बन्क करने का में में पडान जरुब सम्हें करने के लिए नए रहलसी सेसनों उसा में द्रगाहों की जरूरत पड़ी कर्मचारियों की संख्या में प्रिद्धी होने की अत्यधिक अवासों प्रवधानों की जरूत हुई इन सभी गत्वीधियों के लिए पूजी और स्रम की अवशक्ता थी अगला देखिए लंदन जैसे वित्यकेंद्रों से पूजी का प्रवा प्रवास करने लगे कान कानुन को भंग करने के में उद्धे से क्या था कि भोजन के मुल्यों को निर्यात जो अधा उसको कम करना जिससे उसके उत्पादों में अधिक से अधिक भृद्धी होना ठीक है अगरा देखिए अठारों सुनब्य इसे वैस्वी किरसी अर्थ वि करने के लिए उपजाओ किरसी भूमी सिचाई का विकास का पंजाब को निरुपा निरुपांद्रित कर दिया छेत्री वरस्तों का विकास इतनी तेजी से हुआ कि अठारों सुबीस से उन्नेस चौदा इस्वी के बीच वीशोब्य पार पचीस चालिस गुना बढ़ गया यह आप कारण कानून के बारे में जरूरी याद रखिएगा अगरे देखें प्रशन 26 उन कारवा का वरण की जी जो समाज में लाएंगिक असमानता को बढ़ावा देता है यह तो आपनों लोग लिख लेंगे बहुत सिंपल से होता है समाज में असमानता को बढ़ावा कैस क्याBoy क्या करेंगे यह वतार लैंगिक भाजन ठीक है कि महिलाओं केवल घर का काम काश करेंगी और बाहर के सारवजनी छोत्रिकार करेंगे ऐसे महिलाओं के स्रम का कोई मुल्य नहीं होगा कि महिलाओं को कौन से काम देना है और कौन सा काम देना है उसके एकारडिंग जो बाटा गया वह तर लेंगे भाजन असमानता जो देखा गया इसके बारे में आप समझते रहें बस आलाइंगिक समानता का मतलब क्या होता है इसका मतलब आप समझ जाएंगे तो आप अपने लिख सकते हैं इस प्रश्न का एंसोर ब लड़की जन्म पर खुशिया मनाई जाती है वहीं लड़की का जन्म लेना परिवर्तन के लिए परिवार के लिए लुक का बन जाता है आज भी भारत में के बहुत से लोग हो में यदि कोई महिला विद्वा होती है तो उसे पुनलविवा करने की आज्जा नहीं दी जाती है समझ में आ गया अलेंगी समान्ता के महिला पुरुस में जो अंतर होता है उसके बारे में आप सभी को बताना रहता है ठीक है भारत में विद्वाओं और महिलाओं प्रतिनी दित्व का अनुपाद बहुत कम है भारत इस मामिले में अफरीका और लेट टीन अमरिका की लोगतंत्र सिद्धांतों में अच्छा दिखाई देता है परंतु ब्यभार में इसे इतना अच्छा नहीं समझा जाता कथन की पुष्टी कीजिए ठीक है यहां पर देख सकते हैं कि लोगतंत्र आमतरुपे भिन समाजिक विभागों को समाज समायोजित करने के लिए एक विक्सित करता है इस समाजिक तनाव विस्पोटक या हिंसक होने की संभावना कम हो जाती है कोई भी समाज अलग-अलग समहों के भी संघर्स को पूरी तरह और अस्थाई रूप से हल नहीं कर सकता देकिन समाज जिक मदबेद भी भाजर और संघर्सों कर नियंत्री करने के लिए लोगतंत्र शबसे अच्छा है अपने लक्ष को हासिल करने के लिए लोगतंत्र को निम्न की शर्टों में पूरा करना होगा ठीक है अब दिके सर्थ क्या है यह समझना आवस्था है कि बहुसंख्यों को सहमती द्वारन लोगतंत्र में शासन नहीं किया जा सकता अब देखिए अगला प्रश्णा राष्टी रोजगार गारंटी अधिनियम कब तयार किया गया इसकी प्रमुक विश्यस्ता हैं बताइए राष्टी रोजगार गारंटी योजना जो था आपका 2005 में ठीक है अधिनियम तयार किया गया चिसे जिसे आप प्रधार मंत्री द देखिए इसका क्या है कि यह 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 अनुसूचित जाती अनुसूचित जन जाती और ग्रामिड छेत्रों में गरीबी से प्यूडित महिलाओं को लाच्छित करती है ठीक है अगला यह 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 देश के 625 जीलों के प्रतेक ग्रामिड परिवारों को एक वर्स में कुपाण के किनी तीन अधिकारों को वांग किजी यह गी चछानंबर का करता है झायूआ कोई बी प्रकुता जो अपनी जमता के अनुसार आयू और शेवा की प्रकिती की चिंता के लिए बिना किसी सेवा को प्राप्त करता है वह चुलने का अधिकार रखता है ठीक है चाहे वह सेवा उसे लगतार प्राप्त करने हो या नहीं जैसे केबल आपरेटर की सेवा या बिना तूट ब्रस के तूट पेस्ट खरीदना आदी चाहे दुकांदार दानों को खरीदने के लिए बात निवाराण का अधिकार होना चाहिए परतिनी धित्तों का अधिकार होना चाहिए तो यह आप इसको पढ़ सकते हैं ठीक है अगले प्रश्न को बताते हैं हाफ सभी को देखिए भी इंपोर्टेंट है परमाणु उर्जा से आप क्या समझते हैं इसकी किनी 5 विश्यस्ताओं क और अवर्ण कीजिए ढाया जो अधान पार्माडव उर्जा जो ओंता है यूरेनियम के द्वारा जो आपका विजिए विद्वती ऊर्जा उत्पंड किया बनाया जाता है है प्रमाणु उर्जा Kin senior का होती है इसके बारह आफ सबीबंदेंगे पहले आप दख सबीद को प् जरकोनियम यह सबी जितने भी तत्व हैं इनका भी खंडन करके जो उर्जा बनाई जाती हो क्या कलाता है परमाड़ उर्जा कहां कहां पर है तो आपका एक तारापूर है जो महराशने पढ़ता है कल पक्कम है 30 पकास आप लिख सकते हैं एक नरोरा जो उत्तर पर देश में य परमाड़ उर्जा के इंद्र में पर्योंड के संबंद में शरी प्रयास किये इसके इसके निया अंद्र नेर अ करने हैं प्राकृतिक रूप से उच्छ संभावना वाले जैसे यूरेनियम थोरियम का भारत परमाण उर्जा रियक्टरों के नाभिकों में इन दने को रूप में करने लगा ठीक है भारत ने कुल विद्धुत उत्पादां का दूद असलों 5 प्रतिसत जो हता है विद्धुत उर्जा केंद्रों के द्व होना चाहिए ठीक है यह तब परमाण उर्जा केंद्र के बारे में अभी यहां उसकी क्यूच विश्यस्ता है देखते हैं अपार छमता उर्जा के चति पूर्ति यारी भारत में उत्तम कोईलावा खनीश तेल का अभाव इसके विपरिद्ध परमाण उर्जा अपार छमता शक्ति होती है जिसके द्वारा उर्जा के अभाव के चति पूर्ति हो सकती है देखिए जैसे कोईला वाला के द्वारा जितना उर्जा उत्पर किया जाता है आप कम मात्रा में यूरेनियम का प्रियोग करके उससे अधिक से अधिक मात्रा में आप क्या कर सकते हैं जैसे ही बनेगा जिसका अधिक मात्रा में प्रयोग भी कर सकते हैं इसके क्या होगे कुछ विशेष्टाएं हो गई देखिए आपको सबसे इंपॉर्टन जो को बताते हैं इसको तैयार कर लिजिए भारत में गयर प्रमप्रागत उर्जा के संसादनों का वरण कीजिए देखिए गयर प्रमप्रागत उर्जा के अंत्रगत आते हैं तो आप गयर प्रमप्रागत उर्जा और प्रम्प्रागत वर्तमान समय में उर्जा का रहा चर्णीय के उंत्रगत आते यहें शूर के सरी किरों से प्राप की जाती है। इसे प्रणदोग कें उप्योग के द्वारह विद उर्विद्व र्जाता प्रीवर्टन किया जाता है। भारत में आशीमित संभावना है। भारत उर्जा की उप्योग की और तेजी से सरकार का ध्यान गया है भारत में गुजरात के पाटन में एशिया का सबसे बड़ा सोर उर्जा सनेत अस्थापित किया गया है भारत में जवाहर लेहरू राष्ट्री सोर मिशन के अंतरगत वर्स 2022 तथा 20,000 मेगावाट और सोर उर्जा उतपादन लच निर्धान किया गया है वर्तवान में 2647 मेगावाट 100 ऊउर्जा के उतपादन किया इसके बंद खेंजरा देखें भूत्य मना ज्वार भाटा आता है उनके पानी को एकत्रित करके उसके द्वारा जो उर्जा बनाया जाता है जो बिजनी बनाया जाता है वह ज्वारी उर्जा हो जाता है पवन उर्जा के मतलब होता है कि हवाओं के द्वारा टर्बाइन लगा कि उससे जो उर्जा उत्पर्ण किया जात 29 खक्क है भारत के मानि चित्री पर निमिए कि अस्थानों को उनके नाम सहित चिन दार दब्रशाना है पहला कि वह अस्थान जहां किसान आंदोलन आपका सिरु यहां पदा रहा है कि किसार कहां से शुरु गुजीड़ा से लिए भूसे इस तरह लिए देंगे यह पहले हैं तो पहला लिख सकते हैं अब देखिए अगला वाज़तान जहां सितंबर महिने का नाम याद रखेगा सितंबर 1929 में भारती राष्ट्री कंग्रेश का अधिवेशन हुआ था कहां पर यह वा था आपका कलकत्ता में कलकत्ता इसे याद रखेगा कलकत्ता कहां पर पस्चिम बंगाल पड़ता है यह आ अगरा देखिए वास्तान जहां वर्ष 1927 में कांग्रेश अधिवेशन का आयोजन हुआ था था मदरास में यह उन्हें सितंबर महिनां १ाहिते कलकत्ता पतहीं के हैं आपका पढ़ता है और यहां पर यह ही पर था सब्सक्राइब और यहां पर बरियेगा मद्राश ठीक इस पकास भर लीजिएगा अगरा देखिए वह अस्थान जहां वर्ष 1929 में कांग्रेस अधिमेशन का आयोजन हुआ था देखिए यही प्रश्ण आपका रिपीट हो यहां पर ध्यान दीजिएगा कि वह अस्थान जहा इस चीश भी द्यान दीजिएगा सण और कलकत्ता और 927 पुछेगा अर्ने सथाइस पूझे ऑनलाहोर आपका है घृब यह आपका पाकिस्तान यहां पर यह आपका हो जाएगा प्रश्ण नंबर चौथा का चौथा को यहां लिए लाहोर ठीके देखें मांची तरह कितना सिंपल तरीका सब भर रहे हैं वह असा योग आंदूरन वापिस ले लिए गया तो कहां पर लिया गया था चौरी चौरा जो हर्ता कांड हुआ था कौन सा कांड हुआ था उन्हीं सुबाइस में चौ प्रदेश में यह पढ़ता है इंहीं आप चौरी चौरा चौरिके का छौरर हुझ और कौन है पांचमा यहों पांचमा थिजिये पूर अपर ऐतना ता ठीक है देख लिए देखे आपका अगला है सवाल कि भारत के मांसे परकल को पठसाओ नाम लिखे जैसे पषा नं अंगलबाद को तो भारत को मपरता है पंजाब को पहले वो पहले वाला भाख जो हता है यहां बाकिज़ कर नंगल ब्रह दींगे अगला नंगल ऑह देंगे प्रमुख चावल उत्पादक राज्यों की पाचान कीजिए तो आप कोो पता है प्रमुख चारू भाधक राज्ये और मौप सकते हैं अको रहेंगे तो आप यहां पे पंजाब में पहल नुका सकते हैं शापिशल सकते हैं यहां तो सहल फिस कहार ना कों सा हिए ला थिया पर सइकार यहां यहां जबेंट इयो रहे है कि यहां मत्रीचिव वीए चल का टॉ काफी उत्पादक सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो काफी उत्पादक राज्य आप सभी को कई बर बता चुके हैं कि काफी उत्पादक जो राज्य आपका करनाटक है कौन सा करनाटक तो दीकिने का प्रमाटक और कर्णाटर और अब आपको आपंग कर्naटर के इस तर्स देजी कर करणा उसा डद नने पहले बाट में पहले कि यह हैं कर दाद कोफला दिखाना है टीहरी न कहा प्रमाड यहां से चोथा नमबर का है और यहां पे लिखिवा टि हरी बांध कर दिखाना है कि ती नदी को इस चिन के दीखाना है कि तपी नदी आपके कहां पर तो तापी नदी आपका पढ़ता है महाराष्ट में तो यह आपका किस चिन के दुबर ऐसे करका ऐसे देखा दिए और यहां पर तापी-णदी देखा दो है और तापी-णदी देखा दीजिएगा तापी-णदी दिश्वा पूरे-जो सवाल बता है इस पकासा भर लीजिएगा ठीक है यह पेपर का आपका संपूर हल था इस पेपर को आप जरूर देख लीजिए अब मांचित्र को तदम गारंटी देते हंटेट परसंटेज का मांचित्र वाले जो सवाल है आप जरूर अच्छे से पढ़के जाएए आपको पूरे के पूरा पेपर जो मांचित्र सवाल रहेंगे आपके इसी में से आने वाले हैं तो आपको यी वीडियो पसंद आये तो वीडियो को लाइक करें चैनल पर नहीं तो इस अधिक से अधिक वीडियो को सेर करें